हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मेकनोटेक यूट्यूब चनल, आज का हमारा टॉपिक है एमिशन नोम्स, तो सबसे पहले हमें एमिशन नोम्स क्यों लाना पड़ा, एमिशन नोम्स याने की जो IC engine है, ठीक है, उसमें से जो पॉलिशन निकलता है, उसको हम एमिशन बोलता है और उसको एमिशन को कंट्रोल करने के लिए जो नोम्स बनाया है, that is called the emission नोम्स तो friends, यहाँ पर मैंने figure बता कि आपको समझाने का try किया है, कि देली जो है, दिली में यहाँ पर आप देख रहे हो कि दिली में जो traffic लगता है, ठीक है So, Delhi wastes 40,000 liters of fuel per day in a traffic jam, मतलब कि traffic jam में 40,000 liters दिली वाले उड़ा देते हैं, ठीक है which is nearby 40,000 kg of diesel, petrol and CNG, और उससे carbon dioxide produce होता है, वो होता है 115,609 kg, तो यह थोड़ा पूराना data है, लेकिन अभी तो इससे भी बढ़ गया होगा, ठीक है which is generally 115 tons of unhealthy black suit So, मैं कहना यह चाहता हूं कि अभी जो traffic की समस्या हो रही है, ठीक है पहले तो क्या था शुरुआत में जब गाड़िया बनी थी, तब यह pollution का issue नहीं था लेकिन जैसे जैसे गाड़िया बनती गई, वैसे वैसे pollution का issue raise होता गया, ठीक है इसलिए हमें emission gnomes बनाना पड़ा So, basically, जो emission gnomes आया, वो हमने Europe country से लिया है इसलिए हमने euronomes as a reference लिया है, ठीक है तो euronomes क्या है तो euronomes defines the maximum limit of pollutant that the vehicle can emit मतलब की, जो CO2, nitrogen oxide, sulfur and suspended particulate matter याने के PPM तो particulate matter यह जो है, उसको एक limit कर दी गई है ठीक है So, if the vehicle emit more than this limit, it cannot be sold in Europe मतलब की, अगर वो limit से उपर vehicle का emission करता है तो वो बिकने के काबिल नहीं है वो vehicle वो नहीं बेच सकते ठीक है So, in India, we follow the euronomes under the label of Bharat stage gnomes मतलब की, Bharat stage gnomes से हमने यहाँ पे, वो emission gnomes लागो किया ठीक है We are gradually implementing them in more and more cities ठीक है हमने शुरुवत में, जो mega cities है, उसमें apply किया उसके बाद nationwide हमने उसको apply किया तो friends, समझते हैं यहाँ पे efforts to control the emission मतलब की, जो emission को control करने के लिए हमने क्या-क्या efforts लगाए तो 1991-1992 में जो petrol और diesel vehicle जो है, वो आये ठीक है यहाँ पे तो यहाँ से emission gnomes यहाँ पे forcefully थोड़ा apply किया गया ठीक है वहाँ पे यह सब 42 major cities है ओके और आज जो है वो available across the country पूरी country में वो apply किया गया है catalytic converter उसके बाद जो 2000 है उसमें हमने BS1 apply किया ठीक है 2000 passenger car commercial vehicle euro 1 equivalent India 2000 normes ठीक है वो हमने apply किया और वो जो था सिधा nationwide हमने use किया है और यहाँ पे जो 2001 है ठीक है 2001 में हमने euro 2 याने की BS2 normes apply किया और 2001 में जैसे friends यहाँ पे और book में थोड़ा data मतलब mismatch हो सकता है 2001 में शुरुआत में दिल्ली मुंबई कॉलकत्ता एंड चलने ठीक है तो यहाँ पे लागू हुआ 2001 में euro 2 याने की भारत स्टेज BS2 ठीक है अब 2003 and 2005 as per the book 2003 में metro city में बहुत सारी city में जैसे की एमदाबाद, पुने, सूरत, कानपूर, आगरा बहुत सारी city में 2003 में वो BS2 हमने apply किया और 2005 में हमने nationwide BS2 apply किया ठीक है उसके बाद बारी आती है भारत स्टेज 2 यान 3 sorry भारत स्टेज BS3 और euro 3 तो 2005 में यहाँ पे friends वो लिखा नहीं है लेकिन वो सब अंदर mix है 2005 में मैं बोल रहा हूँ आप सांती से सुनना 2005 में भारत स्टेज जो 3 है ठीक है वो दिल्ली, मुंबई, कॉलकत्ता, चन्नी, फिर बैंगलोर, हैदराबाद, यह एमदाबाद, पुने, सूरत, यह बड़ी-बड़ी city में 2005 में euro 3 apply हुआ ठीक है और 2010 में जो है euro 3 nationwide मतलब कि पूरे भारत में euro 3 या तो bs3 2010 में apply हुआ मैं फिर से repeat कर रहा हूँ पूरे भारत में 2010 में bs3 apply हुआ और जो bs4 है वो कब लागू हुआ 2010 में लागू हुआ bs4 लेकिन 2010 में वो 13 metro city में ही लागू हुआ था जैसे कि दिल्ली, मुंबई, कॉलकत्ता, चन्न बैंगलोर, हाइदराबाद, एहमदाबाद, पूने, सूरत, कानपूर, अगरा तो ये euro 4 जो है न वो 2010 में metro city में ही लागू हुआ लेकिन euro 4 जो है ठीक है और अभी आपको पता है जैसे कि जो bs4 जो आया 2017 में 2000 यहां पे लिखा है 2017 में across the India मतलब 2017 में across the India जो bs4 apply हो गया ठीक है अब pollution इतना बढ़ गया है इतना बढ़ गया है कि जो bs5 हमने skip कर दिया है और सिधा bs6 पे हमने jump कर दिया है ठीक है वो apply हुआ 1st April 2010 एंड bs4 जो है वो हुआ 2012 ठीक है और जो 17 में जो 5 है वो हमने skip करके सिधा अब 20 में हमने bs6 पे jump लगा दिया ठीक है तो इस तरह से emission norms जो policy बनी ठीक है वो year wise apply होती गई आप थोड़ा book में पढ़ोगे तो बहुत easily समझ में आ जाएगा लेकिन जब petrol और diesel emission norms में क्या क्या change है तो basically जो emission होता है वो होता है carbon monoxide, hydrocarbon, nitrogen oxide and particulate matter ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते ह जो यह bs3, bs4 and bs6 का data जो मैंने लिया है यहाँ पर तो carbon monoxide जो है वो bs3 में इतना allow हो रहा था 2.3 ठीक है और यहाँ पर 1 और यहाँ पर 1 वैसे hydrocarbon जो है वो पहले 0.20 allow किया जाता था अब वो 0.10 आ गया है ठीक है और nitrogen oxide जो है वो पहले 0.15 अब 0.06 तो यह friends change हुआ कि जो emission की वो हमने बहुत कम कर दिये जो government ने जो regulation बनाए उसमें emission जो है वो बहुत कम कर दिया गया है इसलिए जो बहुत सारी company को problem भी हो रहा है उनको ज्यादा से ज्यादा research करना पड़ रहा है और अब हम electric vehicle की और भी जा रहा है ठीक है so basically आप यहाँ पर देख सकते हो generally जो hydrocarbon है वो diesel में उसका issue नहीं आता है and जो nitrogen oxide है उस वो petrol में उसका issue नहीं आता है ठीक है so nitrogen oxide जो है आप देख सकते हो यहाँ पे यह ज्यादा है 0.15 है यहाँ पे 0.50 था और यहाँ पे जो है वो same कर दिया है ठीक है so इस तरह से particular matter जो है वो 0.005 कर दी है दोनों में ठीक है पहले कोई issue नहीं था पेट्रोल में अब यहाँ पे यह change हुआ है तो इस तरह से gnomes में जो emissions है ठीक है यह जो pollutants है उसको control किया है ठीक है control किया यानि आप कोई न कोई technology ऐसी use करो के जिसे की carbon monoxide hydrocarbon nitrogen oxide कम से कम produce हो ठीक है basically इसका meaning यही है ओके तो यहाँ पे भी एक दिया है particular matter के लिए gram प stationary engine है वो एक kilowatt hour में कितना gram particulate matter निकाल सकते है ठीक है तो BS1 में वो इतना था 0.4 BS2 में वो generally 0.15 BS3 and BS4 आप देख सकते हूँ यहाँ पे यहाँ से सीधा यहाँ पे यानि कि 80% उसको reduction किया है emission में ठीक है तो अभी जो भी घाडिया जो बिक रही है वो उसका यह fulfill करना जरूरी ह है ठीक है so friends यह था emission gnomes के बारे में छोटा सा introduction अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो like कीजिए share कीजिए and subscribe करना मत बुलिए thank you जैहिन जैपारा